जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास दस NCERT book chapter 8.1 का सवाल नंबर नौवां और दसवां को हल करेंगे। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने इससे पहले वाले सवाल को बना रखा है, अगर आप नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको यहाँ मिलेगा, इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे सवाल में बोला है कि त्रिभुज ए बी सी जिसका कोण बी समकोण है, यदि टेन ए बराबर one by under root three तो निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। यानी कि बोला है कि एक ठो त्रिभुज है जो ए बी सी है और जिसका कोण बी समकोण है, यानी कि हमने यहाँ पर एक ठो समकोण त्रिभुज बना रखा है। और दोस्तों ये बोला है कि जो बी है समकोण है, यानी कि समकोण का मतलब होता है नब्बे अंश, यानी कि आपको पता है कि समकोण त्रिभुज में नब्बे अंश यहाँ पर बनता है। दोस्तों बोला है कि जो बी है समकोण है, तो कहने का मतलब कि इसका नाम बी है, बाकी आप ए और सी दोनों में किसी को रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने इस प्रकार से बना लिया, आप भी इसी प्रकार से बनाएंगे। अब दोस्तों यहाँ लिखा है कि यदि टेन ए बराबर one by under root three, यानी कि जो दिया है उसको आप सबसे पहले लिखेंगे, यानी दिया है टेन ए बराबर वन बाई करड़ी में थ्री। अब दोस्तों यहाँ पर टेन ए है, क्या है टेन ए, यानी कि आपको पता है कि टेन ए बराबर होता है लंब बटे आधार। क्या होता है, लंब बटे आधार, एल से लंब ए से आधार। अब दोस्तों इसका मतलब ये है कि जो लंब है एक है, कितना है, एक है, यानी कि ऊपर लंब होता है, ऊपर एक है, तो कहने का मतलब कि इस समकोण त्रिभुज का जो लंब है एक है और नीचे आधार है और यहाँ पर नीचे करड़ी में थ्री है, तो कहने का मतलब कि इस त्रिभुज का जो आधार है कितना है, करड़ी में थ्री है। आपको पता होगा कि अगर किसी भी समकोण त्रिभुज का अगर दो ठो भुजा पता होता है तो तीसरा भुजा निकालने के लिए पाइथागोरस प्रमेय सूत्र का प्रयोग करते हैं, यानी कि पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र होता है ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, यानी कि कर्ण के स्क्वायर बराबर लंब के स्क्वायर प्लस आधार के स्क्वायर होता है। तो इस प्रकार से आप लिख लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर ए सी कुछ भी नहीं है, अगर आपका मन करे तो आप एक्स मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बराबर ए बी, ए बी कितनी है, ए बी है करड़ी में थ्री और यहाँ पर स्क्वायर तो स्क्वायर करेंगे, प्लस बी सी एक है तो एक का स्क्वायर करेंगे। इसी प्रकार से यहाँ पर एक्स स्क्वायर बराबर अगर करड़ी में थ्री का स्क्वायर करेंगे तो थ्री होता है, यानी कि अगर किसी भी करड़ी वाले संख्या का अगर स्क्वायर करेंगे ना तो उसका करड़ी खत्म हो जाता है। तो इस प्रकार से अंडर रूट थ्री के स्क्वायर कितना हो जाएगा, केवल तीन, प्लस एक का स्क्वायर एक ही होता है।
अब दोस्तों हो जाएगा तीन एक चार, यानी कि एक्स स्क्वायर का मान हो गया चार। हम लोग को चाहिए केवल एक्स का मान, तो हो जाएगा एक्स बराबर करड़ी में चार। और दोस्तों आपको पता है कि करड़ी में चार का मान दो होता है। इस प्रकार से यहाँ पर x का मान निकल गया, यानी कि यहाँ पे जो कर्ण है, कर्ण निकल गया दो। अब दोस्तों आपको जैसे ही तीनों भुजा पता हो जाए तो यहाँ पे सवाल है कि sine A into sine C plus cos A into cos C का मान पूछा है। अब दोस्तों यहाँ पर बात समझिएगा सही से, यानी कि जो पहला सवाल है, पहला सवाल ये है कि पूछा है कि sine A into cos C, यानी कि यहाँ पर आपको साइन ए और कास सी का मान पता होना बहुत ज़रूरी है। सो फ्रेंड्स इसके लिए क्या करेंगे कि आप सबका पहले मान निकालेंगे, यानी कि आप मान निकालिए साइन ए का और साइन सी का और कास ए का और का साइन सी का। दोस्तों मैं आपको अलग निकाल करके समझा दे रहा हूँ कि आप किस प्रकार से निकालेंगे। अगर आपको आ जाएगा तो आप इस प्रकार से अलग अलग मत निकालिएगा, क्योंकि इसमें आपका टाइम ख़राब होगा। अब दोस्तों यहाँ पर है साइन ए, यानी कि आपको पता है कि साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण। क्या होता है? लंब बटे कर्ण। एल से लंब और के से कर्ण समझिएगा आप। तो यहाँ पर दोस्तों साइन ए है, अगर साइन ए है तो कहने का मतलब कि जो कोण बनेगा ए पर बनेगा। यहाँ से बहुत कुछ डिपेंड पड़ता है, आप ध्यान दीजिएगा। अगर साइन ए है तो इसका मतलब ये है कि जो कोण बन रहा है ए पर बन रहा है। अब दोस्तों अगर कोण ए पर बनेगा तो आधार का काम ये वाला करेगा, लंब ये वाला और कर्ण ये वाला। तो इस प्रकार से लंब बटा कर्ण होता है, तो लंब एक हो गया और कर्ण दो हो गया। तो इस प्रकार से साइन ए का मान हो गया एक बटा दो। अब दोस्तों यहाँ पर साइन सी है, क्या है? साइन सी, यानी कि अगर साइन सी निकालना है तो क्या करेंगे कि साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण, लेकिन दोस्तों यहाँ पर साइन ए था, यहाँ पर साइन सी है। दोस्तों साइन सी का मतलब होता है कि जो कोण बन रहा है सी पर बन रहा है। अगर कोण सी पर बनेगा तो ये वाला आधार हो जाएगा और ये वाला लंब हो जाएगा। ये वाला जो कर्ण है, कर्ण कभी भी चेंज नहीं होता है, लेकिन ये वाला लंब और आधार कोण के अनुसार बदल जाते हैं। यानी कि अगर कोण यहाँ बनेगा तो आधार ये वाला हो जाएगा, अगर कोण यहाँ बनेगा तो आधार ये वाला हो जाएगा। तो इस प्रकार से अगर आप साइन सी का मान निकालेंगे तो इसके लिए आधार ये वाला और लंब ये वाला हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर है लंब बटा कर्ण, तो यहाँ पर लंब हो जाएगा करड़ी में थ्री और कर्ण हो जाएगा दो। अब दोस्तों यहाँ पर निकालना है कास ए का, यानी कि अगर आप कास ए निकालेंगे तो कास बराबर होता है आधार बटे कर्ण। क्या होता है? आधार बटे कर्ण। तो यहाँ पर कास ए है, यानी कोण बन रहा है ए पर, तो इस प्रकार से आधार ये वाला और लंब ये वाला और कर्ण ये वाला हो जाएगा। तो यहाँ पर है आधार बटे कर्ण, तो आधार हो जाएगा करड़ी में थ्री और कर्ण हो जाएगा दो। इसी प्रकार से यहाँ पर है साइन सी। दोस्तों यहाँ पे हमने मिस्टेक्स लिखा साइन सी, यहाँ पर निकालना है कास सी का मान, क्योंकि यहाँ पर हमने साइन ए, कास ए और साइन सी का निकाल लिया है। अब निकालेंगे कास सी का मान। दोस्तों कास सी है तो कास थीटा बराबर होता है आधार बटे कर्ण, तो यहाँ पे कोण बन रहा है सी पर, अगर कोण बनेगा सी पर तो आधार ये वाला और लंब ये वाला जाएगा। तो इस प्रकार से इसका सूत्र होता है आधार बटे कर्ण, तो यहाँ पर आधार एक है और कर्ण दो है। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे चारों का मान निकाल लिया। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे हल करके दिखाता हूँ, यानी कि जो सवाल है पहला कितना है, sine A into cos C plus cos A into sine C, sine C. अब दोस्तों यहाँ पे हमने साइन ए का मान निकाला है एक बट्टे दो, तो आप यहाँ पर रखेंगे एक बट्टा दो। दोस्तों अगर आप समझ जाएंगे तो यहाँ पे इसको आप अलग मत लिखिएगा, लेकिन मैंने आपको समझाने के लिए ऐसा किया था। अब दोस्तों कास सी है तो कास सी का मान निकला है एक बट्टे दो, तो यहाँ पर आप लिख लेंगे एक बट्टे दो plus cos A, cos A का मान निकला है under root three by two, कितना under root three by two, और साइन सी का मान निकला है under root three by two. दोस्तों दशमलव का मतलब गुणा होता है, यहाँ पे आप दशमलव मत समझिएगा। अब दोस्तों एक का गुणा एक में होगा तो होगा एक एकम एक, दो दूनी चार। और दोस्तों अगर करड़ी में थ्री, करड़ी में थ्री से गुणा करेगा तो केवल तीन हो जाएगा, यानी कि अगर कोई भी करड़ी वाला संख्या अगर स्वयं से गुणा करता है दो बार तो उसका करड़ी खत्म हो जाता है। इस प्रकार से दो दूनी चार हो जाएगा। अब दोस्तों आपको भिन्न का जोड़ आता होगा तो आपको पता होगा कि अगर दोनों का हर सेम होता है तो अंश को जोड़ देते हैं और हर केवल एक ठो लिखते हैं, यानी कि तीन एक चार हो जाएगा और दोनों का हर सेम है तो केवल एक ठो लिखेंगे। इस प्रकार से चार एकम चार, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा एक। दोस्तों मैंने आपको समझाने के लिए इतना सारा लिख के आपको समझाया था, लेकिन अगर आपको आ जाएगा तो आप इतना सारा मत लिखिएगा। अब करने वाले हैं सवाल नंबर दसवां। दोस्तों सवाल नंबर दसवां बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसको आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये वाला सवाल बोर्ड एग्जाम में बहुत बार आ चुकी है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे सवाल है कि त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण Q समकोण है, यदि P R plus Q R बराबर 25 सेंटीमीटर और पी क्यू बराबर 5 सेंटीमीटर है तो साइन पी, कास पी और टेन पी का मान ज्ञात कीजिए। यानी कि दोस्तों एक ठो समकोण त्रिभुज है जिसका कोण Q समकोण है, यानी कि सवाल नंबर नौ की तरह ही है, यानी कि उसमें क्या है कि इसका जो कोण Q है ये वाला समकोण है, तो इसका नाम आपको रखना है Q, बाकी आप P और R किसी को रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पर दे रखा है, यानी कि आप लिखिएगा कि दिया है, क्या दिया है दोस्तों, दिया है कि P R plus Q R बराबर 25 सेंटीमीटर और पी क्यू बराबर 5 सेंटीमीटर। अब दोस्तों यहाँ पर दिया है कि P R plus Q R बराबर 25 सेंटीमीटर, यानी कि पी आर और क्यू आर मिला करके, यानी कि ये वाला और ये वाला मिला करके 25 सेंटीमीटर है। और लिखा है कि पी क्यू बराबर 5 सेंटीमीटर, यानी कि पी क्यू बराबर 5 सेंटीमीटर। अब दोस्तों ये वाला तो 5 सेंटीमीटर दिया है, लेकिन इसमें क्या बोला है कि दोनों को मिलाकर के 25 है, यानी कि ये वाला क्लियर नहीं किया है कि ये वाला कितना है ये वाला कितना है, लेकिन इतना बताया है कि दोनों को मिला करके 25 है। अब दोस्तों अगर ऐसा है तो एक काम करते हैं कि इसको मान लेते हैं x, क्या करते हैं इसको x मान लेते हैं, तो ये वाला क्या होगा, ये वाला हो जाएगा 25 माइनस एक्स, क्योंकि अगर दोनों मिला के 25 है, अगर हमने इसको मान लिया x, तो अगर 25 में से x घटाएंगे तो जो बचेगा ये वाला ना होगा। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे मान लिया। तो क्या करेंगे कि यहाँ पर आप लिख भी देंगे, यानी कि P R plus Q R बराबर 25 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हमने क्यू आर के स्थान मान लिया एक्स, तो आप यहाँ पे मान लेंगे एक्स बराबर 25, तो इस प्रकार से हो जाएगा पी आर बराबर 25, ये वाला एक्स प्लस में है, अगर आप इसको लाएंगे इधर तो हो जाएगा माइनस में, यानी कि यहाँ पर पी आर बराबर हो गया 25 माइनस एक्स। अब दोस्तों हमने बोला है आपको कि अगर आपको किसी भी समकोण त्रिभुज की अगर भुजाएं निकालनी हो तो आपको हेल्प लेना पड़ता है पाइथागोरस प्रमेय का, जिसका सूत्र होता है यानी कि पी पी आर का स्क्वायर, यानी कि कर्ण का स्क्वायर पी आर है तो बराबर लंब का स्क्वायर यानी कि क्यू आर का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर यानी कि पी क्यू का स्क्वायर। अब दोस्तों यहाँ पर पी आर है 25 माइनस एक्स, तो यहाँ पे आप रखेंगे स्क्वायर तो स्क्वायर करेंगे बराबर क्यू आर, क्यू आर यहाँ पे एक्स है इसका स्क्वायर करेंगे plus P Q, P Q five है तो इसका स्क्वायर करेंगे। अब क्या होगा, इसको आप ए माइनस बी के होल स्क्वायर वाले सूत्र पे खोलेंगे, यानी कि ए माइनस बी के होल स्क्वायर वाला सूत्र होता है A square minus two A B plus B square.
अब दोस्तों ए स्क्वायर यानी कि ए का स्थान पच्चीस है, अगर आप पच्चीस का स्क्वायर करेंगे तो आपका हो जाएगा छः सौ पच्चीस। दोस्तों उम्मीद है कि आप कर लेंगे, इसीलिए मैं थोड़ा शॉर्टकट करता हूँ। अब दोस्तों होता है प्लस बी स्क्वायर यानी कि बी के स्थान पे एक्स है, एक्स का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर, और होता है माइनस टू ए बी यानी कि माइनस टू ए बी होता है, तो यहाँ पे टू है, ए का मान पच्चीस है, बी का मान एक्स है, तो इस प्रकार हो जाएगा पच्चीस दूनी पचास एक्स। दोस्तों आप थोड़ा सा लंबा तरीके से कर लीजिएगा, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा शॉर्टकट करता हूँ क्योंकि ये वाला जो फार्मूला है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये आपको क्लास सेवन या एट में मिला होगा, तो उम्मीद है कि आपको आता होगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पर x का स्क्वायर करने पर एक्स स्क्वायर होगा और पाँच का स्क्वायर करने पर पच्चीस हो जाएगा। अब दोस्तों अब क्या करेंगे कि इन सबको लाएंगे इधर, तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस पचास एक्स, अगर आप इसको लाएंगे इधर तो हो जाएगा माइनस में एक्स स्क्वायर, और ये वाला हो जाएगा माइनस में पच्चीस, और ये वाला छः सौ पच्चीस अपने स्थान पे बराबर जीरो। यहाँ पर एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा क्योंकि ये वाला प्लस ये वाला माइनस है। आपको पता है कि अगर प्लस माइनस बराबर रहेगा प्लस माइनस तो क्या होगा, कट जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर ये वाला माइनस में पचास एक्स अपने स्थान पे और यहाँ पर माइनस में पच्चीस और प्लस में छः सौ पच्चीस है। आपको पता है कि प्लस माइनस घटता है, अगर छः सौ पच्चीस में पच्चीस घटेगा तो बचेगा प्लस में छः सौ बराबर जीरो। अब दोस्तों माइनस में पचास एक्स बराबर अगर इधर है प्लस में छः सौ, अगर आप इसको लाएंगे इधर तो हो जाएगा माइनस में छः सौ, यानी कि x बराबर माइनस में छः सौ बट्टा बट्टे में माइनस पचास माइनस माइनस प्लस जीरो जीरो कट जाएगा, पाँच छक्का सॉरी बारह पचास साठ, यानी कि x का मान हो जाएगा बारह, यानी कि यहाँ पर x का मान बारह निकल गया है। अब दोस्तों यहाँ पर x हमने माना था लंब को, तो यहाँ पे कहने का मतलब इसका मान बारह हो गया। अगर आप कर्ण देखेंगे तो कर्ण कितना होगा, ये वाला तेरह हो जाएगा, क्योंकि इसका हमने माना था पच्चीस माइनस एक्स, और दोस्तों यहाँ पर x का मान मिल चुका है बारह, तो अगर आप पच्चीस माइनस बारह करेंगे तो ये वाला निकल जाएगा तेरह, यानी कि यहाँ पर तीनों के तीनों भुजाएं पता हो गई। कितना हो गया, यहाँ पर लंब हो गया बारह, आधार हो गया पाँच और कर्ण हो गया तेरह। अब दोस्तों बात करते हैं जो मान पूछा है। यहाँ पर मान पूछा है साइन पी, कास पी और टेन पी का। दोस्तों ध्यान दीजिएगा यहाँ पे अगर साइन पी पूछा है, क्या पूछा है, साइन पी। साइन पी कहने का मतलब जो कोण बनेगा पी पर बनेगा, अगर कोण पी पर बनेगा तो आधार ये वाला, लंब ये वाला और कर्ण ये वाला हो जाएगा। अब दोस्तों आपको पता है कि साइन थीटा वाला होता है लंब बटे कर्ण, तो यहाँ पर लंब है बारह और कर्ण है तेरह, तो इस प्रकार से साइन पी का मान हो गया बारह बट्टे तेरह।
आगे है कास पी, यानी कि कास पी यानी कि दोस्तों होता है आधार बटे कर्ण। क्या होता है? आधार बटे कर्ण। तो यहाँ पर आधार है, तो यहाँ पर आधार है पाँच और कर्ण है तेरह, तो इसका हो जाएगा पाँच बट्टे तेरह। और दोस्तों एक ठो है टेन पी, तो होता है टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, तो यहाँ पर लंब है बारह, आधार है पाँच, तो इस प्रकार से साइन पी, कास पी और टेन पी का मान पता हो गया। सो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाला सवाल बहुत ही अच्छे तरह से समझ में आ गई है। अगर आई हो तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियो आगे भी मिलती रहे। सो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।